प्रत्येक कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भारतीय संविधान के टॉपिक से सबसे ज़्यादा प्रश्न भारतीय संविधान के स्रोतों से पूछे जाते हैं कि कौन सा स्रोत किस देश के संविधान से लिया गया है। तो छोटा सा टॉपिक है लेकिन इंपॉर्टेंट है, अच्छे से पढ़िए और जो आपको इंपॉर्टेंट लगे उसको आप नोट डाउन भी करते जाइए। तो टॉपिक का नाम है भारतीय संविधान के विदेशी स्रोत और इसमें पहला देश है संयुक्त राज्य अमेरिका, यानी संयुक्त राज्य अमेरिका से भारतीय संविधान में कौन-कौन से अधिकार लिए गए हैं। तो इसमें मौलिक अधिकार लिए गए हैं जो कि वेरी इंपॉर्टेंट है, संविधान के भाग तीन के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट है इसमें न्यायिक पुनरावलोकन लिया गया है, संविधान की सर्वोच्चता ली गई है, न्यायपालिका की स्वतंत्रता ली गई है, राष्ट्रपति का निर्वाचन एवं उस पर महाभियोग, उपराष्ट्रपति, उच्चतम एवं उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों को हटाने की विधि एवं वित्तीय आपात एवं न्यायपालिका की स्वतंत्रता। इसमें सबसे महत्वपूर्ण है मौलिक अधिकार, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का निर्वाचन। इंपॉर्टेंट है, नोट डाउन कर लीजिए। तो नेक्स्ट है आपका ब्रिटेन यानी यूनाइटेड किंगडम, इंग्लैंड से कौन-कौन से अधिकार लिए गए हैं। तो इसमें सबसे पहला है संसदनात्मक शासन प्रणाली। संसद यानी राष्ट्रपति प्लस लोकसभा प्लस राज्यसभा, ये आपका ब्रिटेन से लिया गया है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है एकल नागरिकता एवं विधि निर्माण प्रक्रिया। नेक्स्ट है विधि का शासन। नेक्स्ट है मंत्रिमंडल प्रणाली। नेक्स्ट है परमाधिकार लेख। नेक्स्ट है संसदीय विशेषाधिकार और द्विसदनात्मक। जो समझ में ना आए उसे आप पूछ सकते हैं। नेक्स्ट है आयरलैंड से कौन-कौन से अधिकार लिए गए हैं। तो यहाँ से राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत या फिर तत्व लिए गए हैं, ये भी आपका महत्वपूर्ण है, संविधान का भाग चार। तो नेक्स्ट है इसमें राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल की व्यवस्था। राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में साहित्य, कला, विज्ञान तथा समाज सेवा जैसे क्षेत्रों से आए हुए लोगों को मनोनीत करना, इनको आप नोट डाउन कर लीजिए। तो नेक्स्ट है ऑस्ट्रेलिया से लिए गए अधिकार। तो ऑस्ट्रेलिया से प्रस्तावना की भाषा ली गई है, समवर्ती सूची का प्रावधान लिया गया है, इंपॉर्टेंट है, लिख लीजिए। नेक्स्ट है केंद्र एवं राज्य के बीच संबंध तथा शक्तियों का विभाजन और संसद के दोनों सदनों यानी लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक का प्रावधान भी ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ही लिया गया है। तो नेक्स्ट है जर्मनी। जर्मनी से आपातकाल के प्रवर्तन के दौरान राष्ट्रपति को मौलिक अधिकार संबंधी शक्तियां और आपातकाल के समय मूल अधिकारों का स्थगन, यानी कि राष्ट्रपति आपातकाल के दौरान मूल अधिकारों पर कुछ अंकुश लगा सकता है। तो नेक्स्ट है आपका कनाडा। तो कनाडा से संघात्मक विशेषता, अवशिष्ट शक्तियां केंद्र के पास होंगी, केंद्र द्वारा राज्य के राज्यपालों की नियुक्ति इंपॉर्टेंट है, और उच्चतम न्यायालय का परामर्श न्याय निर्णयन, यानी कि केंद्र सरकार किसी भी स्थिति में सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श कर सकती है। तो नेक्स्ट है दक्षिण अफ्रीका। तो दक्षिण अफ्रीका के संविधान से संविधान संशोधन की प्रक्रिया का प्रावधान लिया गया है जो कि इम्पोर्टेंट है। राज्यसभा में सदस्यों का निर्वाचन।
तो ये दोनों ही टॉपिक इंपॉर्टेंट हैं, आप चाहें तो नोट डाउन कर सकते हैं। तो नेक्स्ट है इसमें सोवियत संघ यानी रूस से मौलिक कर्तव्यों का प्रावधान लिया गया है। मूल कर्तव्यों और प्रस्तावना में न्याय जो कि सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक किसी भी तरीके से हो सकता है। तो नेक्स्ट है जापान से, जापान से विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया का प्रावधान लिया गया है, यानी कि जो भी प्रक्रिया कानून के द्वारा बनाई जाएगी वो सर्वोच्च मानी जाएगी। और नेक्स्ट है इसमें फ्रांस, और फ्रांस के संविधान से गणतंत्रात्मक और प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समानता और बंधुता के आदर्श लिए गए हैं। और ये प्रश्न एग्जाम में पूछा गया है कि भारतीय संविधान में स्वतंत्रता, समानता और बंधुता के आदर्श किस देश के संविधान से लिए गए हैं, तो ये फ्रांस के संविधान से। और आपातकाल, तो आपातकाल आपका जर्मनी से संबंधित है। ये आपके नॉलेज और एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, छोटा टॉपिक है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से प्रश्न हर बार देखने को मिलते हैं, इसलिए इनको आप नोट डाउन कर लीजिए। और अगर आपको इनके नोट्स चाहिए, पीडीएफ चाहिए, तो हमें आप टेलीग्राम पर कमेंट कर दीजिए, हम आपको प्रोवाइड करा देंगे।